हेलो एवरीवन, आज है फर्स्ट दिसंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Wipro के बारे में। देखिए, छह सौ पैंतीस रुपए के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है। पिछले कुछ दिनों से अगर देखा जाए तो Wipro के शेयर में थोड़ी थोड़ी करके बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली है। सात सौ रुपए से भी ज़्यादा प्राइस पे शेयर ट्रेड कर रहा था। हर रोज़ धीरे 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 करके ये नीचे की तरफ जाता गया और अभी छह सौ पैंतीस के आसपास ट्रेड कर रहा है। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि Wipro के शेयर में क्या करना चाहिए, मौके बन रहे हैं कि नहीं, और बन रहे हैं तो कहां पर बन रहे हैं, और खरीदने से पहले क्या चीज़ें यहां पर ध्यान में रखनी चाहिए। तो वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Wipro का शेयर छह सौ चौंतीस से लेकर छह सौ पैंतीस के बीच में झूले खा रहा है और एक महीने में अगर देखें तो पिछले एक महीने में तीन प्रतिशत के आसपास की गिरावट है। इस बीच छह सौ साठ रुपए से छह सौ बीस रुपए तक भी शेयर टूट गया था, लेकिन दोबारा तेजी लौटी जरूर। अब वापस थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिली है, लेकिन पिछले एक साल में देखें तो ये भी मानना पड़ेगा कि भैया Wipro ने बहुत ही अच्छा खासा पैसा बना कर दिया है। अस्सी परसेंट का ग्रोथ है यहाँ पर। साढ़े तीन सौ रुपये का शेयर सात सौ रुपये से भी ऊपर निकल गया था। और देखिए, जब भी बड़ी तेजी आई है ये करेक्ट हुआ है, नीचे की तरफ गया है ये, लेकिन उससे ज़्यादा की तेज़ी हमेशा दिखाई है, फिर करेक्ट हुआ है, नीचे की तरफ गया, उससे ज़्यादा की तेज़ी आई है, करेक्ट हुआ है, फिर तेज़ी आई है। अभी करेक्शन का माहौल चल रहा है। और देखिए, मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पे बैठा हुआ था जब Wipro का शेयर भी साढ़े मतलब सात सौ रुपये के ऊपर ही था। अब मार्केट भी डाउन में चल रहा है, मार्केट भी टूट रहा है, तो भैया जाहिर सी बात है Wipro में भी थोड़ा सा करेक्शन आपको देखने को मिल रहा है। और एक चीज़ आपको पता हो तो जब भी Wipro में करेक्शन आया है खरीदारी के ही मौके बने हैं यहाँ पर। और अगेन पेशेंस होना ज़रूरी है Wipro के शेयर में अगर आप खरीदारी करते हो, क्योंकि लॉन्ग टर्म का ये शेयर है, शॉर्ट टर्म का नहीं। अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो पिछले एक साल से Wipro में मेरी खरीदारी की रिकमेंडेशन है और मैं यही कहूँगा कि भैया आगे भी आप यहाँ पर बाइंग करके चल सकते हैं। जब भी ये शेयर करेक्ट हो, टूटे, खरीदारी के मौके है। ये लेवल भी मुझे खरीदारी के लिए पसंद आता है। और जब भी टूटे थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी को ऐड करो। लॉन्ग टर्म में Wipro में फ़ायदा ही फ़ायदा है। Wipro ने भैया जो लोगों को पैसा बना कर दिया है, हम हर बार एग्जाम्पल देते हैं कि अगर आज से चालीस साल पहले दस हज़ार रुपये का भी अगर आपने निवेश Wipro में किया होता तो आज उसकी वैल्यू एक हज़ार छः सौ से एक हज़ार आठ सौ करोड़ तक की हो गई होती। कुछ लोग बोलेंगे कि भैया दस हज़ार रुपये की चालीस साल पहले वैल्यू भी तो उतनी ज़्यादा थी। तो अगेन मैं कह दूँ, जितनी वैल्यू दस हज़ार की चालीस साल पहले थी उससे कई ज़्यादा वैल्यू आज भैया दो हज़ार करोड़ रुपए की है। ठीक है, तो वो चीज़ भी ध्यान में रखिए। Wipro को लेकर अगर हम देखें तो लार्ज कैप शेयर है, तीन लाख पचास हज़ार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स देखेंगे तो पचास लाख के आसपास देखने को मिले ज़रूर है। यहाँ पर देखें तो प्रमोटर के पास अच्छी खासी होल्डिंग है, seventy three point zero two percent की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, nine point sixty nine percent की होल्डिंग एफ आई के पास है, one point ninety four percent mutual fund के पास है। इंश्योरेंस कंपनी ने बड़ी बिकवाली करी है, zero point zero five percent की होल्डिंग उनके पास, जो पहले थ्री पॉइंट सेवेंटी फाइव परसेंट के आसपास हुआ करती थी। Wipro को लेकर देखें तो पचास प्रतिशत का ये डिविडेंड पे कर रहा है, देखने में एक रुपए का ये डिविडेंड है, लेकिन अगेन मैं कह दूं Wipro की जो यूएसपी है वो डिविडेंड में नहीं है। Wipro ने जो लोगों को पैसा बनाकर दिया है वो डिविडेंड से बनाकर नहीं दिया है, बल्कि भैया बोनस से लोगों का यहाँ पर पैसा बना है। Wipro ने कई बार बोनस दिए हैं, Wipro के शेयर लगातार बढ़ते चले गए और एक शेयर का भैया दस शेयर बन गया, बीस बन गया, तीस बन गया, चालीस बन गया, पचास बन गया, सौ बन गया। इस तरीके से Wipro के शेयर मल्टीप्लाई होते गए हैं और पैसे भी लोगों के भैया मल्टीप्लाई होते गए हैं। Wipro में अगर हम देखें तो सिर्फ पाँच प्रतिशत लोग ही है according to money control user जो बेचने की बात कर रहे हैं, वरना हर कोई कहेगा खरीदारी की, और खरीदारी करी है तो बने रहने की। शेर खान से लेकर जो इतने भी बड़े बड़े ब्रोकरेज फर्म है, चाहे मोतीलाल ओसवाल हो, हर किसी के टारगेट अच्छे खासे हैं। आठ सौ से लेकर साढ़े सात सौ तक के टारगेट हमें देखने को मिल रहे हैं, जो कि अगेन एक अच्छी बात है। Wipro में देखें तो रेवेन्यू हर साल इनका बढ़ा है और प्रॉफिट उससे भी ज़्यादा बढ़ा है। Wipro के हर साल के प्रॉफिट पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा है। दो हज़ार इक्कीस में अब तक का सबसे हाईएस्ट प्रॉफिट इस कंपनी ने कमाया है और दो हज़ार बाईस में उससे ज़्यादा प्रॉफिट ये कंपनी कमा सकती है, क्योंकि ऑलरेडी इनका जो प्रॉफिट है वो दो क्वार्टर में छह हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा निकल गया है। तो इसी रफ्तार से अगर बढ़े तो भैया बारह हज़ार से तेरह हज़ार करोड़ तक के प्रॉफिट्स होंगे इनके सालाना। तो ये अगेन एक बहुत अच्छी बात है Wipro के लिए। Wipro में देखा जाए तो बत्तीस का पी है, तो भैया महंगा तो नहीं, क्योंकि सेक्टर पी है वो थर्टी सेवन थर्टी एट का है, तो सस्ता है ये शेयर अभी भी। फोर्टी थ्री परसेंट एनालिस्ट आपको खरीदारी करने की सलाह देते हुए नजर आ रहे हैं Wipro में। खरीदारी का सही मौका है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है और अच्छी खासी होल्डिंग भी Wipro में देखने को मिल रही है। बड़े बड़े फंड हाउसेस के साथ साथ अगर देखें तो यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर के पास ज़्यादा होल्डिंग नहीं है, टू पॉइंट सेवेंटी फाइव परसेंट की ही होल्डिंग है लेटेस्ट जो होल्डिंग है। बाकी सब कुछ भैया प्रमोटर और बड़े फंड हाउसेस और बड़ी पार्टीज लेकर बैठी हुई है। Wipro को लेकर मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि देखो, आप में पेशेंस होना चाहिए इस शेयर को होल्ड करने का, क्योंकि होता क्या है पता है, लोग खरीद तो लेते हैं, फिर जब थोड़ी बहुत भी गिरावट आती है या फिर शेयर मूव नहीं करता है लंबे समय के लिए, दो तीन महीने के लिए शेयर छह सौ से लेकर साढ़े छः सौ की रेंज में जब घूमता रहता है तो लोग फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, पैनिक कर जाते हैं कि यार पैसा तो बन नहीं रहा है, क्या करें क्या करें क्या करें। तो अगेन मैं कह दूँ, Wipro में अगर आप खरीदारी करते हो तो पहली चीज़ तो ये कि आप मेंटली प्रिपेयर्ड होने चाहिए यहाँ पर दो तीन साल के निवेश के लिए। और Wipro में भैया पैसा बना है और बनेगा, ऐसा नहीं है कि Wipro में चलो जितना बनना था बन गया अब नहीं बनेगा, ऐसा कुछ नहीं है। Wipro में हर बार पैसा बना है और जिस तेज़ी से Wipro का शेयर भाग रहा है, मुझे लगता है कि अगले साल तक Wipro आपको बोनस डिक्लेयर करता हुआ नजर आ सकता है। 2019 में बोनस दिया, 17 में दिया, 10 में दिया, 5 में दिया, 4 में दिया, इससे पहले भी दिया, स्प्लिट भी हुआ है ये शेयर, दो बार स्प्लिट हुआ है और कई गुना शेयर्स लोगों के बने हैं, पैसे लोगों के बने हैं यहाँ पर। तो Wipro को लेकर एक ही चीज़ है यहाँ पर, IT क्षेत्र की दमदार कंपनी है, बड़ी कंपनी है, समय के साथ जो टेक्नोलॉजी है वो और ज़्यादा बेहतर बनेगी, इवॉल्व होगी और जो कंपनी IT sector से बिलोंग करती है, अच्छी कंपनी है, बड़ी कंपनी है, उसमें भैया ग्रोथ है और ग्रोथ रहेगी हमेशा। तो Wipro में भी तेज़ी देखने को मिलेगी। और मैंने हमेशा कहा है कि Wipro हो, इन्फोसिस हो, एचसीएल हो, टीसीएस हो, इन्फो एज हो, इन शेयर्स में भैया पैसे कभी भी लगा सकते हो और ख़ास करके तब लगाने चाहिए जब ये शेयर टूट रहा हो, करेक्ट हो रहा हो। और अभी मौका है, Wipro में करेक्शन चल रही है, शेयर के प्राइस में गिरावट आ रही है, तो ऐसे में भैया खरीदारी के ही मौके बन रहे हैं और आगे भी आपको खरीदारी के मौके बनते हुए नज़र आने वाले हैं। तो खरीदारी करो, किसी एक प्राइस पे अगर बहुत सारे शेयर्स ना खरीदने हो, थोड़ी सी क्वांटिटी खरीदो, अगर गिरावट आती है तो और क्वांटिटी को और कुछ शेयर्स को ऐड करते जाओ लॉन्ग टर्म के लिए। जब भी गिरे खरीदने के मौके हैं, पैनिक में आकर बेचने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। लॉन्ग टर्म का अगर आपका पर्सपेक्टिव होगा तो डेफिनेटली आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा, पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Wipro के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.